तो Faridabad के स्कूलों में वैक्सीन की डोज लगाई जाएंगी, जिसे लेकर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने स्कूलों से संपर्क किया है। स्कूलों में कोरोना नियमों का पूरी तरह से पालन करते हुए बच्चों को वैक्सीन लगाई जाएगी। ऐसे में वैक्सीनेशन को लेकर तैयारियां कैसी है, इसे लेकर India News Haryana ने सिविल अस्पताल की सीएमओ डॉक्टर विनय गुप्ता से खास बातचीत की।
Faridabad में वैक्सीन लगवाने वालों की भारी भीड़ उमड़ रही है। आप देख सकते हैं बहुत काफ़ी सारी लंबी लाइन यहाँ पर आपको नजर आ जाएगी। तमाम लोग जो है वैक्सीन लगवाने के लिए उमड़ रहे हैं। कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग का जो जमीनी स्तर पर टीमों ने काम किया है उसकी वजह माना जा सकता है, क्योंकि लोगों में भारी जागरूकता आ रही है और जिसके चलते लोग सरकारी अस्पतालों में वैक्सीन लगवाने के लिए पहुंच रहे हैं। हमारे साथ यहाँ Faridabad सिविल अस्पताल के सीएमओ हैं डॉक्टर विनय गुप्ता जी, इनसे जान लेते हैं कल से वैक्सीन का प्रोग्राम जो शुरू हुआ था, कितने बच्चों को डोज लगी डॉक्टर साहब?
कल से हमने 15 से 18 साल के बच्चों का वैक्सीनेशन प्रोग्राम शुरू करा। उसका उद्घाटन श्री कृष्णपाल गुर्जर जी ने 16 सेक्टर कम्युनिटी सेंटर में किया था। उसके बाद से हमारे यहाँ बच्चों में भारी उत्साह दिख रहा है और वो वैक्सीन लगाने के लिए हमारे पास आ रहे हैं। कल हमारे लगभग अड़तीस सौ डोज बच्चों को लगी है और आज भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ है। उसके हिसाब से हमारी डोजेज और बढ़ेंगी, लेकिन कल से हमने प्रोग्राम करा है कि सभी स्कूलों के अंदर टीम बनाकर भेजेंगे और उनके एडमिनिस्ट्रेटर और स्कूल के प्रिंसिपल से बात करिए कि वो बच्चों को बुलाकर वहाँ पे डोज लगाएंगे, जिससे कि सभी स्कूलों के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को कवर कर पाएंगे और सभी को वैक्सीन लगा पाएंगे।
स्कूल बंद है डॉक्टर साहब, लेकिन उसके बावजूद बच्चों को बुलाया जाएगा और वहाँ पर किस तरीके की निगरानी रखी जाएगी, क्योंकि जो फिजिकल डिस्टेंस है बच्चों की इसीलिए छुट्टी की गई है कि वो फिजिकल फिजिकल जो डिस्टेंस है उसको कहीं ना कहीं तोड़ते हैं, तो अब उनको कैसे मेंटेन किया जाएगा?
उन सभी बच्चों के साथ कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन कराने के लिए कहा गया है। वो सभी दो गज की दूरी रखेंगे, थोड़ी दूरी पे खड़े होंगे, मास्क लगा के आएंगे और फ्रिक्वेंट हैंड वॉशिंग यदि वहाँ ज़रूरत पड़ती है तो वो भी करेंगे। तो हर स्कूल के अंदर यदि कुछ कुछ बच्चे आएंगे, अभी जितने भी स्कूल हैं हम सबसे बात कर रहे हैं, आज कितने स्कूल तैयार हो जाएंगे उस हिसाब से हम टीमें बनाकर वहाँ भेजेंगे और एक एडमिनिस्ट्रेशन का।
कितने स्कूलों में बच्चे बुलाए जाएंगे? तो कह सकते हैं बड़े लेवल पे कल जो वैक्सीनेशन काम होगा।
हाँ, कल बच्चों के लिए बड़े लेवल पर वैक्सीनेशन का काम होने जा रहा है, जिससे कि हम काफ़ी लोगों बच्चों को कवर कर लेंगे।
तो कहीं ना कहीं सारे स्कूलों में जो सरकारी स्कूल हैं उनमें बच्चों को बुलाया जाएगा और साफ तौर पर जो वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन है उसको भी फेवर में लिया गया है, उनसे बात की गई है। सीएमओ साहब ने जानकारी दी है। तो तमाम जो बच्चे हैं उनको कहीं ना कहीं अब वैक्सीनेशन करने का जो प्रशासन का लक्ष्य है वो कहीं ना कहीं अपने पूरा करने में लगे हुए हैं। Faridabad से इंडिया न्यूज़ के लिए राजेंद्र दहिया।